अलो फ्रेंड्स वेलकम टू माय चैनल माय आडिया ग्यान गुरू दोस्तों आज मैं ये वीडियो जो ओडिनेस फैक्टरी में जो एक्जाम हुई थी दस्तारिक को वेल्डर की तो उसका कोश्चन पेपर आज मैंने लाया हूँ तो ये है सेट ए तो आप इसके एंसर्स मैं एक नए वीडियो में डालूंगा लेकिन ये आज के वीडियो में सिर्फ मैं इसका कोश्चन पेपर अपलोड कर रहा हूँ जब आगे इसके रिक्रूट्मेंट होगे तब आप लोगों को काफी काम आएंगा तो देख लिजे इसके कोश्चन वेल्डर के और इसका टाइमिंग तो है आपको मालूम है दो वर्स का है और मैक्जिमम मार्क सव मार्क का है तो ये जो दस्तारिक जो पेपर हुआ था वो काफी तफ आया था पेपर और दोस्तों इसकी लेवल जो है वो क्लर्क लेवल टाइप अभी एक्जाम में पेपर्स आ रहे है तो काफी हाड लेवल के कोश्चन इस बार दिये है और डेनेंस फैक्टरी ने तो दोस्तों जितना आप ट्रैक्टिस करोगे उतना फायदा होगा तो देखते इसके कोश्चन्स ये टोटल सव मार्क का पेपर रहेंगा दोस्तों और आपको दस मार्क का जनरल साइंस का पेपर रहेगा ये देखिए हाव डस लाइट नार्मली ट्रावल ये पहला ही कोश ये जनरल साइंस का क्योश्चन है ये टोटल मार्क रहेंगे आपको 10 मार्क यहाँ तक है 10 मार्क और नेक्स्ट आपका टॉपिक होगा वोगा मेयात तो यह वह भी 10 मार्क के लिए एकजाम में पुच्छ पूचा जाता है ओरडिनेंस फेक्ट्री वेल्डर के तो यह भी दे से देखिए 11 12 के और यहां तक हो गया दोस्तों 20 मार्क का टोटल याने मयात हो गया आपका 10-10 अन donn दस मारक के लिए जन्राट साइंस और बाकी जो 80 मारक है वो पूरा आप जिस trade में idea complete करते उसी trade में आपको वो question पूचाए जाते है तो मैं बता दू कि इस बार जो दस्तारिक को जो एक्जाम हुई थी ordinance fact की welder के लिए welder post के लिए तो उसकी काफी टब था तो जिन लोगोंने exam दी है तो उनका cut up आप शाय जो मैं अलग से फिर से एक बार नया expected cut up आपके लिए upload करूंगा तो यह वीडियो देखते रही है तो आगे की question देखते हैं welder के तो यह अभी टोटल होगे welder पर एक टी कोश्चन्स और दोस्तो मुझे तो लगता है इस बार का जो cut up आएगा तो काफी कम आएगा क्योंकि दोस्तों यह paper मैंने भी देखा है तो काफी तब paper आया था इस बार तो शायद cut up इसका कम हो सकता है काफी कम हो सकता है इस बार welder का cut up और दोस्तों इसके आंसर की भी मैं जल्द ही upload करूंगा सारी ट्रेट के तो आप मेरा चैनल वाच करते रहें यह देखिए 55 हो गए है और यह दोस्तों जब आगे में जब recruitment होगी ओडिनेस प्रेक्टिक के तो यह paper आपको वह एक्जाम के लिए भी इंपोर्टन्स है तो आप जिन लोगों को फिर से paper देना है जो आगे में recruitment होने वाली है उसके लिए भी काफी इंपोर्टन्स है यह सारे कोश्चन वेल्डिंग पर आएं वेल्डर पर है यह हो गया 66 तो यह हो गया दोस्तों 75 कोश्चन्स 80 और दोस्तों अगर यह वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को प्लीज प्लीज सब्सक्राइब करें शेर कर यह वीडियो तो आपके दोस्तों को भी इसका काम आएगा जब वो आगे में पेपर देंगे तो दोस्तों मिलते एक नए वीडियो के साथ तब तक थैंक्यू प्लीज सब्सक्राइब प्लीज वीडियो ऑफनी जह।